Hello friends, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बीपीसीएल में आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस में कैसे काम कर सकते हो और ऑप्शन चेन भी देखने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। एंजल वन ऐप में लॉगिन कर लिया है। वॉच लिस्ट में आने के बाद सर्च बॉक्स में हम बीपीसीएल सर्च कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे हमें टाइप कर लेना है बीपीसीएल। जैसे हम यहाँ पे टाइप कर लेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो F&O का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर हमें टैप करना है। टैप करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे ऊपर के दिन जो आप देख रहे हो ये फीचर्स के एक्सपायरीज है और नीचे के साइड में जो आप देख रहे हो ये ऑप्शंस के स्ट्राइक प्राइसेस हैं। ठीक है, तो यहाँ पे थ्री तीन मंथ के आपको मिलेंगे, करंट मंथ का यानी कि मार्च, फिर उसके बाद में नेक्स्ट अप्रैल और उसके बाद का नेक्स्ट मई का। ठीक है, तो अभी हम जो है इसके करंट मंथ पे ही जो है चार्ट एनालिसिस कर लेते हैं। उस पर हम टैप करेंगे। देखिए यहाँ पे ऑप्शन चेन आप देख सकते हो, चार्ट देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी देख सकते हो और ऊपर में यहाँ पे इसकी करंट प्राइस भी देख सकते हो। हमें इसका चार्ट देखना है तो यहाँ पे हम चार्ट पे टच करेंगे। देखिए हमारे सामने जो है बीपीसीएल का वन डे टाइम फ्रेम में चार्ट ओपन हो चुका है करंट मंथ की एक्सपायरी का। अभी देखिए यहाँ पे जो है ये लेवल हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 356 का। अगर से यहाँ पे हमें कल के दिन ब्रेकआउट देखने को मिल जाता है तो फर्दर यहाँ पे हमें तेज़ी ऊपर के साइड में कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। तो ब्रेकआउट का वेट करिए। 356 के ऊपर अगर कैंडल सस्टेन कर जाती है तो इसके नीचे का एसएल रख के हम जो इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें बाय पे टच करना होगा। बाय पे टच करने के बाद देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। अगर आप फ्यूचर को बाय करके होल्ड करना चाहते हो तो आप कैरी फॉरवर्ड में करेंगे, same day buy same day sell करना चाहते हो तो आप इंट्रा डे में करेंगे। इसका लॉट साइज 1800 का है तो यहाँ पे हम वन एंटर कर लेते हैं। नीचे में आप देख सकते हो लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। लिमिट यानी कि आप जो है अपने मनपसंद प्राइस पे इसको खरीद सकते हो, जैसे कि इसकी प्राइस चल रही है 352.45। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं 350 पे तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। जब भी इसकी प्राइस यहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी जो भी इसकी करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना होगा। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। तो दोस्तों ये तो होगा इसका फीचर्स का। अब हम डिस्कस कर लेते हैं ऑप्शंस के बारे में। तो बैक कर लेते हैं हम यहाँ से। देखिए यहाँ पे ये सारे जो है ऑप्शंस के स्ट्राइक प्राइस है, तो हमारा भी इसमें बुलिश रहेगा तो हम सी को ऐड करेंगे यानी कि कॉल को ऐड करेंगे। अगर बेरिश होता तो पुट को ऐड कर लेते थे। तो हम यहाँ पे सी पे टैप कर लेते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे हमें ऑप्शन चेन देखना है तो ऑप्शन चेन पे हम टैप करेंगे। हमारे सामने ऑप्शन चेन ओपन हो चुका है। ये कॉल साइड है, ये पुट साइड है और जो बीच में आप देख रहे हो इसको हम कहते हैं स्ट्राइक प्राइस। और यहाँ पे ओ आई मीन्स ओपन इंटरेस्ट, दोनों साइड में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए अभी आप देख सकते हो यहाँ पे इसका जो करंट प्राइस चल रहा है वो है, जैसे हम नीचे जाएंगे यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस बढ़ते जाएगा। अभी अगर हम देखते हैं 355 का स्ट्राइक प्राइस का कॉल साइड ओपन इंटरेस्ट है 8.7 <clears throat> लाख का और पुट साइड है 1.7 लाख का। अगर हम देखते हैं 360 का तो 13.8 लाख का है और यहाँ पे 1.6 का है। तो यहाँ पे देखिए कॉल साइड हमारा जो है इसका व्यू जो है ज़्यादा है, मतलब कि ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है, तो हम यहाँ पे कॉल में ही एंट्री बनाएंगे। तो यहाँ पे हम टैप कर लेते हैं, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पे आप इसका चार्ट भी देख सकते हो। ऑप्शन की चार्ट देखने की ज़रूरत नहीं है, हमने जस्ट ही फ्यूचर के चार्ट पे एनालिसिस किया है। तो यहाँ पे हम बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। अगर आप कॉल को बाय करके होल्ड करना चाहते तो आप कैरी फॉरवर्ड में करेंगे, same day by same day sell करना चाहते तो आप इंट्रा डे में करेंगे। यहाँ पे लॉट साइज 1800 का ही है, यहाँ पे हम वन एंटर कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे में लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। लिमिट यानी कि आप अपने मनपसंद प्राइस पे इसको खरीद सकते हो। थ्री पॉइंट सिक्सटी इसकी प्राइस चल रही है। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं थ्री पॉइंट थ्री पॉइंट फिफ्टी पे, तो यहाँ पे जो है आप एंटर करेंगे, जब भी इसकी प्राइस वहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है, मार्केट रेट यानी जो भी इसकी करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद देखिए कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज़ करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में फ्यूचर एंड ऑप्शंस में एंट्री का प्लान करें तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।